सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे IRCON इंटरनेशनल ने अपने क्वार्टर टू के नंबर डिस्क्लोज कर दिए हैं भाई। तो कैसे रहे हैं क्वार्टर टू के नंबर और इसका जो इम्पैक्ट है वो हमें स्टॉक के ऊपर कैसा देखने को मिलेगा इस वीडियो में चर्चा करेंगे, और साथ में क्या कुछ अनाउंस हुआ भी उसके बारे में भी देखेंगे। तो चलिए रिजल्ट वगैरह देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखोगे स्टैंड लोन और कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स दिए गए हैं। हम कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट्स देखेंगे। All figure in rupees crore में दिया गया डाटा है, ये क्वार्टर एंडेड और यहाँ पर आपको हाफ ईयर एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अगर बात की जाए टोटल इनकम की या फिर टोटल रिवेन्यू, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। तो देखो भी करंट क्वार्टर में जो टोटल इनकम हमें देखने को मिल रही है वह लगभग 2538 करोड़ की, जो प्रीवियस क्वार्टर में क्या थी 2385 और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में 3136, यानी कि ईयर टू ईयर बेसिस पर इसकी जो इनकम है वो टूटी है। And half year sorry quarter to quarter basis पर इनकम में जंप आया। एंड हाफ ईयर में भी आप लोग देखोगे इनकम उनसठ सौ चौंसठ करोड़ से टूट कर उनचास सौ तेईस करोड़ पर आई है। इसके अलावा आप लोग देखोगे इसके एक्सपेंसेस, यानी कंपनी ने जो खर्चे किए हैं भाई, तो करंट क्वार्टर में एक्सपेंस कैसे हैं 2327 करोड़ के, प्रीवियस में क्या थे भाई 2112 और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में 2835, यानी कि ईयर टू ईयर बेसिस पर तो एक्सपेंस कम है बट क्यों उनके बेसिस पर चढ़े हैं। और अब की बार जो रिवेन्यू एक्सपेंस ज़्यादा ही है भाई, मतलब कंपनी ने प्रॉफिट ही बनाया है, लेकिन प्रॉफिट कितना चलिए देखते भी net profit for the period अगर बात करें तो करंट क्वार्टर में जो प्रॉफिट कंपनी ने बनाया भी वो है 205 करोड़ का, जो प्रीवियस में क्या था 224 और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में 250 करोड़ का, यानी कि प्रीवियस क्वार्टर से जो इसका प्रॉफिट अभी वो कम हुआ है, यानी प्रॉफिट टूटे हैं कंपनी के। तो इसके अलावा आप लोग देखोगे हाफ ईयर में जो प्रॉफिट्स है वो वहाँ से 438 करोड़ से कम होकर 429 करोड़ पर आए हैं। तो प्रॉफिटेबल रिजल्ट ज़रूर अभी, लेकिन पीछे के मुकाबले जो प्रॉफिट से कंपनी के टूटते हुए नजर आए हैं। और अर्निंग पर शेयर की अगर मैं बात करूँ ईपीएस की, तो वो यहाँ पर देखोगे दो रुपये उन्नीस पैसे, प्रीवियस में दो रुपये अड़तीस था और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में दो रुपये सड़सठ पैसे। तो ये इसके अर्निंग पर शेयर है भाई, ठीक है। इसके अलावा आप लोग ये नोट्स पढ़ लेना ड्यूरिंग द क्वार्टर क्या कुछ होते हुए नजर आया अभी, और मार्केट एस्टीमेट इसका अवेलेबल नहीं है और ख़ास इसके अंदर कुछ है भी नहीं है भाई, ठीक है, कुछ खास तो अपडेट नहीं आया इसके अंदर। और बाकी आपको मैंने सब कुछ बता दिया। अभी रिवेन्यू सेगमेंट्स है, किस सेगमेंट से कितना रिवेन्यू कंपनी ने जनरेट किया है, एक बार आप लोग यहाँ से देख लेना। ये रहा करंट क्वार्टर, यहाँ पर आप लोग एक बार देख लेना भी, ठीक है। तो चलिए अब आपको दिखाते भी एसेट्स वगैरह अगर मैं बात करूँ तो टोटल एसेट्स इसकी जो अभी वो पीछे के मुकाबले हमें इंक्रीज होते हुए नज़र आ रही है, ठीक है। टोटल एसेट्स पीछे के मुकाबले इंक्रीज हुई है एंड बोरोइंग वगैरह तो कंपनी के ऊपर है ही नहीं है कुछ खास भाई, ठीक है। बोरोइंग तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी इसके अंदर है, क्या बोलते हैं, कंसोलिडेटेड बेसिस पर हमें इसका जो बोरोइंग वो भी इंक्रीज होते हुए नजर आ रही है, यानी कि डेट भी कंपनी के ऊपर इंक्रीज हुआ है शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म दोनों जगहों पर। इसके अलावा ये आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट्स देखने को मिलेंगे, भी देखना चाहो तो देख सकते हो, ठीक है। तो ये रिजल्ट सभी रिजल्ट्स कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो कुछ खास नहीं आए अभी पीछे के मुकाबले, तो हो सकता है हल्का फुल्का नेगेटिव इम्पैक्ट आए यहाँ पर, और बाकी कल पता चलेगा। Thank you for watching the video.